तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे न्यू ब्लॉग में। दोस्तों, अभी हम खड़े हुए हैं ग्वालियर क्रिकेट स्टेडियम के बाहर पे, लेकिन आज के वीडियो में हम आपको ले जाएंगे स्टेडियम के अंदर और दिखाएंगे कि अंदर से कैसा दिखता है पूरा स्टेडियम। तो इस वीडियो में पूरा बने रहिएगा। फिलहाल हम अभी आपको दिखा रहे हैं बाहर से कि बाहर से कैसा दिखाई देता है स्टेडियम। तो देखेंगे बाहर से कुछ इस प्रकार का स्टेडियम दिखाई दे रहा है, जहाँ पे वो सीढ़ियाँ वगैरह लगी हैं, जहाँ पे सीटें वगैरह लगी हैं। हम वहाँ जाएंगे और वहाँ जाके भी आपको जो है पूरा स्टेडियम का नज़ारा दिखाएंगे। फिलहाल अभी आप बाहर से देख लीजिए, आउटर लुक कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं अंदर और दिखाते हैं आपको अंदर से। तो देखेंगे हम लोग आ चुके हैं अभी स्टेडियम के अंदर। तो यहाँ पे आप देखेंगे ग्राउंड में जो है ग्रास वगैरह भी आ चुकी है, कुछ कुछ जगह में अभी ग्रास वगैरह नहीं आई है। फ्रेंड्स, हो सकता है आपको ये वीडियो थोड़ा अच्छा ना लगे क्योंकि हमने उसको खड़ा बनाया है, आड़ा नहीं बनाया है। फिर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे डिटेल्स देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे चेयर वगैरह जो लगी हुई हैं उसमें नंबर वगैरह लिख दिए गए हैं। यहाँ पे पूरी पेंटिंग वगैरह हो चुकी है और यहाँ पे सिटिंग व्यवस्था पूरी देखने को मिल रही होगी आपको। और यहाँ से स्टेडियम का लुक जो है बहुत ही प्यारा दिखता है। देखेंगे आपको पिच भी यहाँ से दिखाई देती है। यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम वगैरह भी लगा दिया गया है। अब हम लोग आ चुके हैं अंदर की ओर। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें। और देखेंगे यहाँ से देखने में स्टेडियम बहुत ही प्यारा लगता है क्योंकि अभी यहाँ पे जो है गेट वगैरह लगे हुए हैं तो हम अंदर जा नहीं सकते हैं। अगर आपको वीडियो पूरा देखना है तो आपने हमारा बहुत ही पहले पुराना वीडियो, जो कि सबसे पहला वीडियो था हमारा इस स्टेडियम के बारे में, उसमें हमने आपको पूरा दिखाया है। जब यहाँ पे काम चल रहा था तो हमने दिखाया है कैसे यहाँ पे जो है काम वगैरह चल रहा था। तो आप उस समय का वीडियो को और अभी के वीडियो कंपेयर करेंगे तो आपको समझ में आएगा कितना यहाँ पे ज़मीन आसमान का फ़र्क हो चुका है। वह वीडियो एक साल पुराना था और अभी आप देख रहे हैं यह एक साल के बाद नया स्टेडियम बनकर तैयार हो चुका है। तो दोनों को कंपेरिजन कीजिएगा और आपको जो अंदर के नज़ारे हैं वह नज़ारे हमारे पुराने वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। फिलहाल आप यहाँ से देखेंगे हमने आपके लिए बहुत मेहनत की है और बहुत ज़्यादा आपको देख दिखाने की कोशिश की है कि जितना हम दिखा सकें। तो देखेंगे यहाँ से देखने में नज़ारा बहुत ही प्यारा लग रहा है। यह जो है वह है साउथ पवेलियन एंड, जिसके अंदर का नज़ारा हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ देखेंगे दोस्तों, अब नीचे चलते हैं और नीचे जाकर दिखाते हैं आपको कि स्टेडियम कैसा दिखता है। जहाँ अभी हम जाने वाले हैं वहाँ से दोस्तों यह स्टेडियम बहुत ही प्यारा दिखता है और बहुत ही अच्छा दिखता है। फिलहाल आप देखेंगे पीछे का नज़ारा कुछ इस प्रकार का है, जहाँ से आपको पार्किंग वगैरह देखने को मिल जाएगी, जिसकी हम बात कर रहे थे। हम आ चुके हैं नीचे की ओर और, यहाँ से दोस्तों अगर आप मैच देखेंगे ना तो आपको पूरा मैच बहुत ही अच्छा दिखाई देगा। देखेंगे कितना प्यारा यहाँ से स्टेडियम दिखता है और यहाँ से मैच देखने में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। दोस्तों अभी हम लोग हैं यहाँ पे साउथ पवेलियन एंड में, जहाँ से आप देख रहे हैं यह पूरा वीडियो। और दोस्तों देखेंगे हम आपको कुछ रूम दिखाते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे आपको रूम वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो देखेंगे यहाँ पे सब जगह लॉक लगा हुआ है, इसलिए हम आपको अंदर का नज़ारा नहीं दिखा पा रहे हैं, लेकिन फिर भी हमने पूरी पूरी कोशिश की है कि आपको हर चीज़ दिख जाए। जैसा कि हमने बोला था आपको कि अगर हमें चांस मिलता है तो हम आपको अंदर जाके पूरा वीडियो ज़रूर बना के दिखाएंगे। तो यहाँ पे थोड़े टाइम की कमी थी और यहाँ पे परमिशन वगैरह भी थोड़ी ऐसी है नहीं, तो फिर भी हम आपको कोशिश कर रहे हैं कि अच्छे से अच्छा दिखा सकें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार का पूरा स्टेडियम है और इसके अंदर के रूम वगैरह कुछ प्रकार से बन के तैयार हैं। यहीं पर आपको जो है प्लेयर वगैरह बैठे हुए दिखाई देंगे। यहाँ पे अलग अलग रूम बने हुए हैं जहाँ पे प्लेयर्स के लिए जो है अलग अलग सुविधाएँ दी जाएंगी।
इसके नीचे ही आपको जो है जिम वगैरह देखने को मिल जाता है। देखेंगे यहाँ पे बहुत ही प्यारा स्टेडियम बन के तैयार हुआ है और इसके अंदर भी बहुत अच्छा यहाँ पे फिनिशिंग वगैरह की गई है। दोस्तों, यह स्टेडियम का यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट काफ़ी काम हो चुका है। देखेंगे आपको यहाँ पे सफाई कर्मी वगैरह भी दिख जाते हैं जो कि इसकी सफाई वगैरह करते हैं। तो दोस्तों, ये था पूरा वीडियो जो कि हमने आपके लिए बनाया था। कैसा लगा आपको हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।